Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपके Redmi nine A में यदि इसमें चार्जिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आती है, जैसे आपके इसमें मोबाइल बिल्कुल भी चार्ज नहीं हो रहा है, तो दोस्तों इस वीडियो में बहुत ही आपको आसान सॉल्यूशन बताने वाला हूं। तो दोस्तों यहां पर वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि मैं इसका जो चार्जिंग का वेज है, इसका जो जो चार्जिंग का ट्रैक है, उसको आपको कंप्लीट बताने के साथ साथ आपको समझाने भी वाला हूँ कि इसमें हमारा जो चार्जिंग की सप्लाई है वो किन कॉम्पोनेंट से होते हुए हमारी कौन सी आई सी में जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो दोस्तों हम यहाँ पर बिना किसी तरीके से अपना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ये हमारे सामने है Redmi nine A का यहाँ पर मदरबोर्ड है, और यहाँ पर ये वाला जो कनेक्टर है ये सी सी बोर्ड है हमारा। और इस सी सी बोर्ड के जहाँ पर जो ये चार्जर सॉकेट है, चार्जर सॉकेट के इस तरफ जो वाला पॉइंट है वो है हमारा इसका चार्जिंग का प्लस वाला पॉइंट, ठीक है। यहाँ पर पाँच पिन रहती है, उसमें से जो ये वाला पिन हमारा है ये है इसकी प्लस की सप्लाई। ये प्लस की सप्लाई इसके फ्रंट साइड में आ जाती है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। फ्रंट साइड में आप यहाँ पर एक देख सकते हैं ये वाला एक यहाँ पर एक कोई आई सी लगी है। इस आई सी का नाम है दोस्तों एन वी पी, मतलब एन वी पी मतलब होता है नेगेटिव वोल्टेज प्रोटेक्शन, ठीक है। ये हमारा आता है इस एन वी पी के अंदर। यहाँ पर एक ब्लैक कलर का आपको जो दिखाई दे रहा होगा इस एन वी पी के अंदर आता है। ये नेगेटिव वोल्टेज प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर लगी रहती है, इस पॉइंट पर आता है। उसके बाद इस पॉइंट से वापस आउटपुट होता है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हमारे इस कैपेसिटर के इस वाले पॉइंट पर आ जाता है। अब दोस्तों मैं आपको बताऊँ कि अगर आपका यहाँ पर वोल्टेज नहीं आता है तो आप डायरेक्ट चार्जर सॉकेट के इस प्लस वाले पॉइंट से लेकर डायरेक्ट इस वाले कैपेसिटर पर जंपर भी कर सकते हो। इस ये एन वी पी को अगर आपका शॉर्ट हो जाता है पूरा बाहर निकाल सकते हो। इससे हमें अपने मोबाइल में कुछ भी इतना इफेक्ट नहीं आता है, ये सिर्फ सेफ्टी के लिए लगाई जाती है, ठीक है। और उसके बाद जो चार्जिंग की सप्लाई है वो हमारे यहाँ पर इस कनेक्टर पर आ जाती है। दोस्तों पहले आप इसकी चार्जिंग की सप्लाई को अच्छे से समझ लें, उसके बाद ही अपने मोबाइल में वर्क करें, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये हमारी चार्जिंग की सप्लाई है वो हमारे मेन बोर्ड में आ जाती है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस वाले पॉइंट पर आ जाती है। उसके बाद जाती है हमारे इस वाले पॉइंट पर, ठीक है। ये जो टेस्ट पॉइंट आपको दिखाई दे रहा होगा इस टेस्ट पॉइंट पर आती है। उसके बाद दोस्तों ये हमारे पीछे की साइड में, ठीक है, यहाँ से हमारी सप्लाई जाती है। इसके पीछे की साइड में आप देख सकते हैं, <coughs> अल्हम्दुलिल्लाह, जो पीछे की साइड में आप देख सकते हैं ये इसकी सिम ट्रे लगी है, ये देख सकते हैं ये सिम ट्रे लगी है। इस सिम ट्रे के नीचे की तरफ आप जो ये वाला सेक्शन देख रहे हैं ये है इसका चार्जिंग का सेक्शन, ठीक है, चार्जिंग का सेक्शन है। और ये हमारी इसकी चार्जिंग की आई सी यहाँ पर ये लगी है, इसको बी क्यू आई सी या सेकेंडरी पावर आई सी भी हम बोल सकते हैं इसमें, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों ये हमारी चार्जिंग की सप्लाई है वो आती है हमारे यहाँ पर इसके, ये देखिए आपको यहाँ पर एक कैपेसिटर दिखाई दे रहा होगा, इस वाले कैपेसिटर के अंदर यहाँ पर आ जाती है, ठीक है। पहले यहाँ पर अच्छे से समझ ले, उसके बाद ही अपने मोबाइल में चेक करें, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमारी इस आई सी के अंदर जाती है। और दोस्तों ये आई सी ये आई सी जो होती है वो होती है हमारी O B P I C.
O V P. O V P का मतलब होता है ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन। मतलब हमारे घरों में जिस तरह से फ्यूज़ लगा रहता है उसी तरीके से हमारे मोबाइल में ये फ्यूज़ का काम करती है। यदि चार्जर सॉकेट से ज़्यादा वोल्टेज आता है तो ये आईसी हमारी शॉर्ट हो जाती है, जिससे आगे का सर्किट डैमेज होने से बच जाता है, ठीक है। उसके बाद ये आईसी वापस आउटपुट निकालती है हमारे, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो ये जीरो ओम का यहाँ पर ये रजिस्टर लगाएं, इस वाले रजिस्टर में ये आउटपुट निकालती है, ठीक है। तो आपको फाइनली क्या करना है, यहाँ पर इस रजिस्टर पर आपको चेक कर लेना है कि जो आपको चार्जर सॉकेट से वोल्टेज मिलता है फाइव वोल्ट के आसपास जो होता है वो सेम वोल्टेज आपको यहाँ पर मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। अगर दोस्तों आपको यहाँ पर नहीं मिलता है तो आप इस O V P I C के इस वाले पॉइंट से लेकर डायरेक्ट आप यहाँ पर इस पर जंपर भी कर सकते हो, जिससे ये हमारी आईसी बाईपास हो जाएगी। और अगर आपके पास है तो आप रिप्लेस कर सकते हैं, लेकिन ये जंपर भी लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये हमारी इस ये सीरीज के अंदर रहता है, तो इस बात का भी ध्यान रखें, अगर हमारे इस पॉइंट पर ये वोल्टेज आता है, अगर इस पॉइंट पर नहीं मिलता, ये दोनों रहते हैं इस तरह, ठीक है, कपलर में होता है इस तरफ, इस तरीके से होता है। इन दोनों में से अगर ये दोनों अगर रजिस्टर भी ख़राब हो जाते हैं तो भी हमारा यहाँ पर चार्जिंग की सप्लाई रुक जाती है। इसलिए अगर यहाँ पर आपको इन वाले पॉइंट पर अगर वोल्टेज नहीं मिलता है इस पे और इस पे, तो आप इन पे इधर न्यू आमने सामने जंपर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों जो हमारी ये चार्जिंग की सप्लाई है वो इसके पास में एक कैपेसिटर यहाँ पर एक और लगा है, इस कैपेसिटर के अंदर आ जाती है। और उसके बाद दोस्तों इस कैपेसिटर के बाद में हमारे यहाँ पर इसके ऊपर एक बड़ा कैपेसिटर लगा है, इस वाले कैपेसिटर पर आ जाती है। तो फाइनली आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर यहाँ तक चेक कर लेना है कि यहाँ तक आपका चार्जर का वोल्टेज पहुँच रहा है या नहीं पहुँच रहा है। अगर दोस्तों आपको यहाँ तक नहीं पहुँचता है और जहाँ से पहुँच रहा है, जैसे कि यहाँ पर आ रहा है और यहाँ पर नहीं पहुँच रहा है, तो आप यहाँ से लेकर यहाँ तक जंपर भी कर सकते हो, या फिर चार्जर सॉकेट से डायरेक्ट यहाँ से जंपर भी उठा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। उसके बाद दोस्तों ये देख सकते हैं हमारी जो चार्जिंग आईसी है, इस चार्जिंग आईसी के इन दो पॉइंट पर, ठीक है, एक जो ये वाला पॉइंट है और एक ये वाला पॉइंट है, इन दोनों पॉइंट पे हमारी इसकी चार्जिंग की सप्लाई आ जाती है। जो चार्जर सॉकेट के अंदर जो पाँच वोल्ट होता है वो पाँच वोल्ट हमारे इन दो पॉइंट में चला जाता है इस आईसी के, ठीक है। उस बाद इस आईसी में वी बेट का वोल्टेज बनता है, ठीक है। ये आईसी जैसे ही इस आईसी के अंदर जैसे ही इस आईसी के अंदर ये वोल्टेज जाता है, ये वाला हमारे जो चार्जर सॉकेट से जाता है, उसके बाद दोस्तों ये आईसी बनाती है वी बेट का वोल्टेज, ठीक है। वी बेट मतलब होता है वोल्टेज बैटरी, मतलब बैटरी कनेक्टर तक जो वोल्टेज जाता है उसको कहते हैं हम वी बेट का वोल्टेज, जो तीन पॉइंट सात से लेकर चार पॉइंट दो के बीच होता है, ठीक है। तीन पॉइंट सात से लेकर चार पॉइंट दो के बीच यहाँ पर ये वोल्टेज होता है जो हमारा बैटरी कनेक्टर पर जाता है, वो निकलता है वापस इन दोनों पॉइंट पर, ठीक है। इन दोनों पॉइंट से ये वापस वोल्टेज निकलता है, उसके बाद जाता है हमारे इस कैपेसिटर के अंदर। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर भी चेक कर लेना है इस वाले कैपेसिटर पर यहाँ पर आपका वोल्टेज तीन पॉइंट सात से लेकर चार पॉइंट दो के बीच आ रहा है या नहीं आ रहा है। और उसके बाद दोस्तों ये वोल्टेज यहाँ से सीधा हमारी बैटरी कनेक्टर के पास चला जाता है।
ठीक है, यहाँ से जाता है सीधा हमारी इस बैटरी कनेक्ट के पास में आप जो ये पॉइंट देख रहे हैं, ठीक है, इसके ऊपर की तरफ जो आप यहाँ मैं इसको ड्रॉ कर लेता हूँ ताकि आपके कुछ भी इसमें डाउट ना बचे, ठीक है। इसमें जो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला पॉइंट है, इस वाले टेस्ट पॉइंट के अंदर यहाँ पर ये वोल्टेज चला जाता है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हमारे यहाँ पर एक डायोड लगा है, इस डायोड के अंदर आता है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस डायोड के बाद सीधा हमारे इस बैटरी कनेक्टर पर नहीं आता है, ये वाला जो कंपोनेंट आपको देख रहे हैं ये वाला रजिस्टर है, सॉरी कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर पर भी हमारा ये वोल्टेज आता है यहाँ से, ठीक है, इस पर भी आता है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सीधा हमारे इस बैटरी कनेक्टर पर आ जाता है। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि अगर ये वाला कैपेसिटर भी शॉर्ट हो जाता है तो भी आपकी ये चार्जिंग की लाइन शॉर्ट दिखाएगी, इसलिए मैं आपको कंप्लीट बता देता हूँ। और उसके बाद दोस्तों हमारा सीधा इस बैटरी कनेक्टर पर बैटरी कनेक्टर के इस वाले पॉइंट पर ही हमारा वोल्टेज आ जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों हमारे Redmi nine A में यहाँ पर इसका चार्जिंग का वेज होता है। दोस्तों मैंने आपको अच्छे से समझा दिया कि हमें कहाँ पर जंपर करना चाहिए और कहाँ पर नहीं करना चाहिए। और दोस्तों हमारी आईसी आउटपुट दे रही है या नहीं दे रही है, आईसी तक वोल्टेज पहुँच रहा है या नहीं पहुँच रहा है, ये सब आप चेक कर लीजिए। I hope दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के और इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल वीडियो के साथ। तो दोस्तों तब तक के लिए बाय बाय।